नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Pariksha World के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बदले गए नामों के बारे में, यानी कि विभिन्न प्रकार के जो शहर हमारे देश में हैं उनका जो नामकरण है, शहरों के अलावा और भी जितनी जगहें हैं जिनका नाम बदला गया है 2021 में, उनको आज के इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं। current affairs का यह काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इस टॉपिक से लगभग सभी प्रकार की परीक्षाओं में एक से दो प्रश्न देखने को मिलते हैं, तो इस वीडियो को आप बिल्कुल ध्यान से अटेंड कीजिएगा। इस वीडियो में हम उन सभी इंपॉर्टेंट बदले गए नामों को कवर करेंगे जो साल 2019 में चर्चित रहे हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहला इंपॉर्टेंट प्रश्न है जो आपके एग्जाम में 110% पूछा जा सकता है। पहला प्रश्न हमारा क्या कह रहा है, हाल ही में उत्तर प्रदेश की जो गवर्नमेंट है उसके द्वारा काकोरी ट्रेन कांड का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है। सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न, इसका एग्जाम में आपके पूछे जाने का चांस बहुत ही ज़्यादा है। तो सबसे पहले आप आइए बात कर लेते हैं इस घटना के बारे में, यानी कि काकोरी ट्रेन कांड के बारे में। यह घटित कब हुई थी, तो आपको पता होगा एक क्रांतिकारी संगठन जिसका नाम था एच आर ए, इसका पूरा नाम था हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन, जिसका गठन किया गया था 24 अक्टूबर 1924 को कानपुर में। आप इसे याद देखिएगा, 24 अक्टूबर 1924 को कानपुर में जो है एच आर ए का गठन किया गया था। एच आर ए का पूरा नाम होता है Hindustan Republic Association, Republican Association. तथा इसी हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन के जो क्रांतिकारी थे, इन्हीं क्रांतिकारियों के द्वारा इस घटना को अंजाम दिया गया था। कब दिया गया था, तो यह जो घटना थी काकोरी ट्रेन कांड, यह कब हुआ था, तो 9 अगस्त 1925 को। तो डेट आपके एग्जाम में पूछी जा सकती है, तो 9 अगस्त 1925 को जो है काकोरी ट्रेन कांड की घटना को अंजाम दिया गया था एच आर ए के क्रांतिकारियों के द्वारा। और कहाँ पे यह अंजाम दिया गया था, तो लखनऊ के पास एक जगह थी जिसका नाम था काकोरी। लखनऊ के पास एक जगह थी जिसका नाम था काकोरी। तथा ट्रेन, ट्रेन का क्या नाम था, एट डाउन ट्रेन। ट्रेन भी आपसे पूछी जा सकती, तो ट्रेन का नाम था एट डाउन ट्रेन। इसी ट्रेन को लखनऊ के पास काकोरी नामक स्थान पर रोककर लूटपाट की गई थी एच आर ए के क्रांतिकारियों के द्वारा। इसी कारण से इस घटना को काकोरी ट्रेन कांड कहा जाता था। ये बेसिक फैक्ट आपको याद रखना पड़ेगा इस घटना से रिलेटेड, क्योंकि काफ़ी न्यूज़ में यह घटना थी, तो इससे आपके एग्जाम में बहुत सारे प्रश्न पूछे जाने के चांसेस हैं। तो मैंने आपको जितना बताया उसको आप नोट डाउन कर लीजिएगा। इस घटना यानी कि यह आपके इतिहास का प्रश्न है, मॉडर्न हिस्ट्री का प्रश्न है, तो मैंने आपको इसकी डेट बता दी है, किसके द्वारा यह घटना को अंजाम दिया गया था, कब दिया गया था और ट्रेन का क्या नाम था और किस जगह पर दिया गया था, मैंने ये सभी आपको बता दिया है। ये सिर्फ फैक्ट आपको याद रखना पड़ेगा। अब हम बात करेंगे इस ट्रेन कांड का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है, तो काकोरी ट्रेन कांड का हाल ही में नाम बदलकर काकोरी ट्रेन एक्शन कर दिया गया है उत्तर प्रदेश की गवर्नमेंट के द्वारा। तो ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही, यहाँ पे आप देख रहे हैं, और काकोरी ट्रेन कांड का नाम आप बदल के कर दिया गया है काकोरी ट्रेन एक्शन। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, ऑप्शन आपका ए हंड्रेड परसेंट सही है। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, हाल ही में गुजरात की सरकार ने ड्रैगन फ्रूट का नाम बदलकर क्या कर दिया है।
तो गुजरात की सरकार के द्वारा ड्रैगन फ्रूट का फ्रूट का नाम बदल कर दिया गया कमलम, यानी कि ऑप्शन आपका बी बिल्कुल सही है, कमलम। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, हाल ही में राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? और यह जो आपका राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार है यह खेल के क्षेत्र में दिया जाने वाला सबसे सर्वोच्च पुरस्कार है। तो आप ध्यान दीजिएगा, खेल के क्षेत्र में दिया जाने वाला सबसे सर्वोच्च पुरस्कार है आपका राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार, जिसका हाल ही में नाम बदलकर बदलकर केंद्र सरकार के द्वारा कर दिया गया है मेजर ध्यानचंद्र खेल रत्न पुरस्कार। यहाँ पे आप देख रहे हैं Khel Ratna award will hereby be called the Major Dhyanchand Khel Ratna award. तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही है। ये मेजर ध्यानचंद्र जो है इनका जो बर्थडे होता है 29 अगस्त को भारत में हम खेल दिवस के रूप में मनाते हैं, जिसे भी आप ध्यान दीजिएगा। मेजर ध्यानचंद का जो बर्थडे होता है 29 अगस्त, इसको हम भारत में क्या कहते हैं, भारत में खेल दिवस के रूप में मनाते हैं, तो इसे भी आप याद रखिएगा। तथा मेजर ध्यानचंद को हॉकी का जादूगर भी कहा जाता है, तो आपको ये सभी फैक्ट याद रखना है। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, हाल ही में केंद्र सरकार के द्वारा मिड डे मील स्कीम का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो मिड डे मील स्कीम का नाम हाल ही में बदल कर कर दिया गया पीएम पोषण योजना, यानी कि ऑप्शन आपका बी बिल्कुल सही है। हाल ही में मिड डे मील योजना का नाम बदलकर कर दिया गया है पीएम पोषण योजना, यानी कि ऑप्शन आपका बी बिल्कुल सही है। इस योजना के अंतर्गत जो है ग्यारह दशमलव आठ शून्य करोड़ लड़के जो होंगे जो स्कूलों में पढ़ रहे हैं वे लाभान्वित होंगे, तो आप इसे याद रखिएगा। इसके अंतर्गत जो फाइनेंशियल एड है केंद्र सरकार के द्वारा चौवन चौवन हज़ार करोड़ रुपए का दिया जाएगा केंद्र सरकार के द्वारा। इसके अलावा इकतीस हज़ार सात सौ तैंतीस दशमलव एक सात करोड़ रुपए का जो फाइनेंशियल एड है वह यूनियन टेरिटरी और जो है आपकी राज्य सरकारें वहन करेंगी। इसके अलावा जो आपकी केंद्र सरकार है वो एडिशनल चार्ज वहन करेगी खाद्यान्न के ऊपर लगभग पैंतालीस हज़ार करोड़ रुपए का, तो इसे भी आप ध्यान दीजिएगा। तथा इस स्कीम का क्या नाम है तो पीएम पोषण योजना, तो आप इसे याद रखिएगा। तथा आपका जो मिड डे मील प्रोग्राम था इसको शुरू कब किया गया था, तो इसको शुरू किया गया था वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे में, तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, हाल ही में इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन ने चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर खोजे गए चंद्र क्रेटर का नाम बदलकर क्या कर दिया है? काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। सॉरी, चंद्र क्रेटर जो खोदा गया उसका नाम किसके नाम पर रखा गया आपसे पूछा जा रहा है। तो हाल ही में जो आपका इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन है इसके द्वारा चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर खोजे गए चंद्र क्रेटर का नाम रखा गया है मैथ्यू हेंसन के नाम पर, यानी कि ऑप्शन आपका सी बिल्कुल सही है, मैथ्यू हेंसन के नाम पर जो है इस चंद्र क्रेटर का नाम रखा गया। तो ऑप्शन आपका सी हंड्रेड परसेंट सही, आप इसे ध्यान दीजिएगा। और यहाँ पे आप देख रहे हैं कुछ बेसिक फैक्ट आपको याद रखने पड़ेंगे। ये मैथ्यू हेंसन है कौन, तो ये जो है मैथ्यू हेंसन है आर्कटिक खोज करता है, यानी कि 1909 में आर्कटिक पहुंचने वाले कुछ लोगों में से एक व्यक्ति थे मैथ्यू हेंसन थे, इसे भी आप याद रखिएगा। तथा इन्हीं के नाम पर इस चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर जो क्रेटर खोजा गया उसका नाम रखा गया था, आप इसे ध्यान दीजिएगा। इसके अलावा अब यहाँ पे हम बात कर रहे हैं अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संघ यानी कि इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन की, तो इसका हेडक्वार्टर आपको मिलेगा पेरिस फ्रांस में। अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संघ की स्थापना की गई थी 28 जुलाई 1919 को, तथा इसके वर्तमान में अध्यक्ष हैं इविन वेन डी सो एक। तो ये बेसिक फैक्ट भी आपको याद रखना है तथा जिस व्यक्ति के नाम पर इसका नाम रखा गया उसके बारे में मैंने यहाँ पे जानकारी लिखी हुई है, तो इसको भी आप एक बार वीडियो को पॉज करके देख लीजिएगा। इसके बाद अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, हाल ही में किस देश का नाम बदलकर तालिबान के द्वारा इस्लामिक इमिरेट्स ऑफ अफगानिस्तान कर दिया गया है? तो काफ़ी करंट में यह देश था अफगानिस्तान, यहाँ पे हाल ही में हाल ही में तालिबान के द्वारा इस पर कब्जा कर दिया गया है, तो इसी के द्वारा तालिबान ने अफगानिस्तान का नाम अब कर दिया है इस्लामिक इमिरेट्स ऑफ अफगानिस्तान, यानी कि ऑप्शन आपका बी बिल्कुल सही है। अफगानिस्तान की राजधानी है काबुल। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, राजीव गांधी राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो राजीव गांधी राष्ट्रीय उद्यान आपको मिलेगा असम में। यह चर्चा में क्यों था? क्योंकि हाल ही में इसका नाम बदल कर दिया गया है ओरंग राष्ट्रीय उद्यान, तो इसी कारण से चर्चा में था, तो इसका नया नाम क्या हो गया है? ओरंग राष्ट्रीय उद्यान इसका नया नाम हो गया। तो आप इसे याद रखिएगा, यह असम में आपको मिलेगा, तो आप इसे याद रखिएगा। अब इसका नाम परिवर्तित करके कर दिया गया है ओरंग राष्ट्रीय उद्यान, तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, हाल ही में जम्मू कश्मीर की जो चेनानी नासरी सुरंग है इसका नाम बदलकर किसके नाम पर रख दिया गया है? तो चेनानी नासरी सुरंग का जो नाम है यह कर दिया गया है श्यामा प्रसाद मुखर्जी सुरंग, यानी कि ऑप्शन आपका बी बिल्कुल सही है। आप पिक्चर में देख रहे हैं यहाँ पे श्यामा प्रसाद मुखर्जी सुरंग also known as Shyama tunnel and formerly as Chenani Nasri सुरंग, यानी कि जो चेनानी नासरी सुरंग थी इसका जो नाम है अब श्यामा प्रसाद मुखर्जी सुरंग कर दिया गया है, तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। तथा 2017 में यह सुरंग बनकर तैयार हुई थी, तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। इसकी अवस्थिति है जम्मू कश्मीर में। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, हाल ही में पंजाब की सरकार के द्वारा मोहाली अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम का नाम बदलकर किसके नाम पर रख दिया गया है? तो पंजाब की जो गवर्नमेंट है उसके द्वारा मोहाली स्थित अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम का जो नाम है यह बदल कर कर दिया गया है बलबीर सिंह सीनियर के नाम पर। यहाँ पे पिक्चर में देख रहे हैं Mohali stadium to be named after Balbir Singh senior. तो आप इसे याद देखिएगा, हॉकी के बहुत ही प्रतिष्ठित खिलाड़ी थे ये बलबीर सिंह सीनियर, तो इसी इसी इन्हीं के नाम पर इस अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम का नाम रख दिया गया। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, ऑप्शन आपका बी बिल्कुल सही है, बलबीर सिंह सीनियर, तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, हाल ही में उड़ीसा स्थित व्हीलर द्वीप का नाम बदलकर क्या कर दिया गया, यानी कि व्हीलर द्वीप जो है उड़ीसा का, इसका नाम किसके नाम पर रखा गया है? तो व्हीलर द्वीप का जो नाम है यह रखा गया डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम के नाम पर, यानी कि ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही है, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम के नाम पर रखा गया है व्हीलर द्वीप का नाम, तो ऑप्शन ए आपका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, हाल ही में अंडमान निकोबार में स्थित हैवलॉक द्वीप का जो नाम है किसके नाम पर रखा गया था?
तो अंडमान निकोबार का जो हैवलॉक द्वीप था इसका नाम रखा गया स्वराज द्वीप, यानी कि ऑप्शन आपका बी बिल्कुल सही है। हैवलॉक द्वीप का नाम रखा गया स्वराज द्वीप, तो ऑप्शन आपका बी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, अंडमान निकोबार का जो नील द्वीप था इसका नाम क्या रख दिया गया है अब? तो नील द्वीप का नाम रख दिया गया आपका शहीद द्वीप, यानी कि ऑप्शन आपका बी बिल्कुल सही है। नील द्वीप का जो नाम है कर दिया गया है अब शहीद द्वीप। इसके अलावा एक और द्वीप आपका अंडमान का जिसका नाम है रास द्वीप, इसका नाम कर दिया गया है अब और नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वीप। तो इन तीनों के बारे में आपको याद रखना है, जो तीनों द्वीप हैं अंडमान निकोबार के, इनका नाम बदल कर क्या कर दिया गया आपको पता होना चाहिए, आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। इसके बाद अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, हाल ही में केंद्र सरकार के द्वारा लोकसभा टीवी और राज्यसभा टीवी को आपस में मिलाकर कौन सा चैनल लॉन्च कर दिया गया है?
तो आपको पता होगा जो लोकसभा टीवी थी और राज्यसभा टीवी थी उसको हाल ही में मर्ज कर दिया गया था तथा इसको मर्ज करके इसका जो नया नाम था वह कर दिया गया था संसद टीवी, यानी कि ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही है, तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, इसका नया नाम कर दिया गया था संसद टीवी, तो ऑप्शन ए आपका बिल्कुल सही है। इसके बाद अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, हाल ही में उत्तर प्रदेश की सरकार के द्वारा अलीगढ़ का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो अलीगढ़ का नाम बदल के कर दिया गया है हरि हरिगढ़, यानी कि ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही है। अलीगढ़ का जो नाम है नया अब वो हो जाएगा हरिगढ़, यह फैसला लिया गया है यूपी गवर्नमेंट के द्वारा, तो ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही है। इसके बाद अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, हाल ही में पुणे स्थित आर्मी स्पोर्ट्स इंस्टीट्यूट के परिसर में एक स्टेडियम का नाम किस खिलाड़ी के नाम पर रखा गया है? सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो हाल ही में टोक्यो ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीतने वाले खिलाड़ी थे आपके नीरज चोपड़ा, इन्हीं के नाम पर जो है इस स्टेडियम का नाम रख दिया गया। यहाँ पे आप देख रहे हैं Neeraj Chopra stadium army sports institute Pune cantt, तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, ऑप्शन आपका बी बिल्कुल सही हो जाएगा। नीरज चोपड़ा, इनका खेल कौन सा है? तो जैवलिन थ्रो, इन्होंने टोक्यो ओलंपिक में स्वर्ण पदक अपने नाम किया है, तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, हाल ही में हावड़ा कालका मेल का नाम क्या रखा गया है? तो हाल ही में हावड़ा कालका मेल का नाम रखा गया है नेताजी एक्सप्रेस, यानी कि ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही है, नेताजी एक्सप्रेस। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, हाल ही में हिमाचल प्रदेश स्थित रोहतांग सुरंग का नाम क्या कर दिया गया है? तो रोहतांग सुरंग का नाम अब है अटल टनल, यानी कि ऑप्शन आपका जो ए है बिल्कुल सही हो जाएगा। हिमाचल प्रदेश की जो रोहतांग टनल है इसका नाम नया हो गया है अटल सुरंग, तो ऑप्शन आपका ए हंड्रेड परसेंट सही है। इसके बाद अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, हाल ही में दिल्ली स्थित प्रवासी भारतीय केंद्र का नाम किसके नाम पर रखा गया है?
तो दिल्ली का जो प्रवासी भारतीय केंद्र है इसका नया नाम कर दिया गया है और सुषमा स्वराज के नाम पर, यानी कि हमारी जो भूतपूर्व विदेश मंत्री थी जिनका निधन हो गया है, अब इन्हीं के नाम पर इस प्रवासी भारतीय केंद्र का नाम रख दिया गया है। तो ऑप्शन आपका सी बिल्कुल सही है, इसका नाम अब हो गया है सुषमा स्वराज भवन, यहाँ पे आप पिक्चर में देख रहे हैं। इसके बाद अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, हाल ही में फेसबुक की जो क्रिप्टो करेंसी थी लिब्रा, इसका नाम बदलकर क्या कर दिया गया है?
तो फेसबुक की जो क्रिप्टो करेंसी थी लिब्रा, इसका नाम अब नया हो गया है डाइम, यानी कि ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही पिक्चर में आप देख रहे हैं। फेसबुक की जो क्रिप्टो करेंसी थी लिब्रा, इसका नया नाम हो गया है डायम, तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, एयरलाइंस कंपनी जो थी गो एयर, इसका नया नाम क्या रखा गया है? तो गो एयर का नया नाम हो गया है गो फर्स्ट, यानी कि ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही है। गो एयर का नया नाम रख दिया गया है आपका गो फर्स्ट, तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, हाल ही में भारी उद्योग और सार्वजनिक उद्यम मंत्रालय के नाम का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो हाल ही में भारी उद्योग और सार्वजनिक उद्यम मंत्रालय का नाम बदल के कर दिया गया है भारी उद्योग मंत्रालय, यानी कि <clears throat> option आपका बी बिल्कुल सही है, भारी उद्योग मंत्रालय, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, हाल ही में एम एच आर डी यानी कि मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नया नाम क्या कर दिया गया था? तो मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नया नाम कर दिया गया था शिक्षा मंत्रालय, यानी कि ऑप्शन आपका बी बिल्कुल सही है, शिक्षा मंत्रालय यानी कि एजुकेशन मिनिस्ट्री नया नाम इसका बदल के कर दिया गया था। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, हाल ही में उत्तर प्रदेश स्थित झांसी रेलवे स्टेशन का नाम किसके नाम पर रखा गया है? तो झांसी रेलवे स्टेशन का नाम किसके नाम पर रखा गया है? तो सरोजनी सॉरी रानी लक्ष्मीबाई के नाम पर। तो ऑप्शन आपका बी बिल्कुल सही है। उत्तर प्रदेश का जो झांसी रेलवे स्टेशन है अब इसका नाम बदल के कर दिया गया है रानी लक्ष्मीबाई रेलवे स्टेशन। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, ऑप्शन आपका जो बी है बिल्कुल सही है। इसके बाद अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, हाल ही में नई दिल्ली स्थित प्रगति मैदान का जो मेट्रो स्टेशन है इसका नया नाम बदल के क्या कर दिया गया है? तो प्रगति मैदान का जो मेट्रो स्टेशन है इसका नाम बदल कर दिया गया सुप्रीम कोर्ट मेट्रो स्टेशन, यानी कि ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही है, सुप्रीम कोर्ट मेट्रो स्टेशन, यानी कि ऑप्शन आपका ए हंड्रेड परसेंट सही है। इसके बाद अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, हाल ही में दिल्ली स्थित फिरोज शाह कोटला स्टेडियम का नाम बदलकर किस राजनेता के नाम पर रखा गया था? तो फिरोज शाह कोटला का जो स्टेडियम था इसका नाम रखा गया था <clears throat> हमारे जो भूतपूर्व वित्त मंत्री थे अरुण जेटली के नाम पर, यानी कि ऑप्शन आपका सी बिल्कुल सही है। अब इस स्टेडियम का नाम हो गया है अरुण जेटली स्टेडियम, तो ऑप्शन आपका सी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग यानी कि जहाज रानी मंत्रालय का नया नाम क्या कर दिया गया है? तो जहाज रानी मंत्रालय का नया नाम अब हो गया है आपका ministry of port shipping and waterways, यानी कि ऑप्शन आपका बी बिल्कुल सही है, ministry of port shipping and waterways इस मंत्रालय का नया नाम हो गया, तो ऑप्शन आपका बी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, उत्तर प्रदेश स्थित मनुआडीह रेलवे स्टेशन का नया नाम क्या कर दिया गया है? तो मनुआडीह रेलवे स्टेशन का नया नाम कर दिया गया आपका बनारस रेलवे स्टेशन, यानी कि ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही है, बनारस रेलवे स्टेशन, तो ऑप्शन ए आपका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, हाल ही में गुजरात का जो क्रिकेट स्टेडियम मोटेरा, जो कि विश्व का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम भी है, इसका नाम किसके नाम पर रख दिया गया है?
तो अब इस मोटेरा स्टेडियम का नाम कर दिया गया है नरेंद्र मोदी स्टेडियम, यानी कि ऑप्शन आपका बी बिल्कुल सही है, नरेंद्र मोदी स्टेडियम। तो दोस्तों यह हमारा आज का लास्ट प्रश्न था बदले गए नामों का। आई होप यह वीडियो आपको जरूर पसंद आएगा। तो आज के लिए बस इतना ही, हम जल्दी मिलेंगे इसके अगले भाग में, तब तक के लिए thank you, thanks for watching, thank you.